कालपी में चोरों ने टायर की दुकान को निशाना बनाते हुए लाखों के टायर चोरी कर लिए हैं। यह घटना जैसे ही सबको पता चली, पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया। आपको बता दें, शनिवार को दुकानदार जब दुकान खोलने पहुंचा तो वह देखकर हक्का बक्का रह गया। तुरंत उसने डायल 112 पुलिस को सूचना दी। इसके बाद कोतवाली पुलिस भी मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल में जुट गई। नेशनल हाईवे 27 के मोहल्ला आलमपुर में स्थित Bharat टायर्स नामक दुकान को चोरों ने रात के अंधेरे में अपना निशाना बनाया था। ट्रैक्टर, ट्रक, बाइक व जेएसए के दर्जनों टायर चोरी कर लिए हैं, ऐसी बात बताई गई है। देखिए पूरी खबर हमारे संवाददाता पंकज सिंह के साथ।
हम Bharat इंटरप्राइज के जो प्रोपराइटर हैं उस्मान जी, आइए पूछते हैं कि क्या मामला हुआ। जी उस्मान जी,
सर, जब अभी हम लोग दुकान आए सुबह 9 बजे के आसपास, 8:30-9 बजे जब दुकान खोली तो दुकान के आगे ट्रैक्टर टिका हुआ था, पन्नी लगा हुआ और शटर हमारा आधा खुला हुआ था। देखा ताले आले टूटे पड़े थे। जब शटर उठाया जाके तो दुकान पे पूरा माल तितर बितर पड़ा था, आधा माल गायब हो चुका था दुकान से, जिसमें हमारे 1020 के टायर थे, ट्रक के रबड़िंग वाले, ट्रैक्टर के रबड़िंग वाले बड़े टायर थे, 6-16 के बड़े टायर थे, दर्जनों टायर, और क्या नाम मोटरसाइकिल के हमारे दर्जनों टायर थे, करीब 80-90 टायर है, और पिकअप के, कार के कई टायर, और JSA के, मोटरसाइकिल के है। और उसके बाद हमारा कैश रखा था 27,400 रुपये और बिल थे सब उसमें, वो बैग सब पूरा गायब है।
लगभग कितना नुकसान हुआ है इस चोरी में?
लगभग सर हमारे यहाँ से करीब 4 से 5 लाख के आसपास का माल गया है।
इसकी सूचना आपने कालपी कोतवाली में दी?
जी हाँ, अभी कोतवाली में हम तहरीर दे के आए हैं। तो कोतवाल साहब भी आए थे, कोतवाल साहब अपनी टीम के साथ जांच वाँच वगैरह भी कर रहे हैं सब।
चलिए धन्यवाद।